अमेजॉन दुनिया का सबसे बढ़ा और सबसे प्रसिद उश्नकटि बंधिय वर्शावन है। प्राथमिक वन विस्तार के आधार पर अमेजॉन वर्शावन दुनिया के दूसरे सबसे बड़े वर्शावन, कांगो वर्शावन से तीन गुना अधिक बड़ा है। आज हम बात करने वाले हैं दुनिया के दो सबसे बड़े जंगल के बारे में और इस जंगल का रहस्य नमबर एक अमेजॉन वर्शावन अमेजॉन जंगल दक्षन अमेरिका के भूभाग में सत्तरा लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र पर फैला हुआ है अमेजॉन जंगल विश्व का सबसे बड़ा जंगल होने के साथ साथ इसे पृत्वी का फैला भी कहा जाता है क्योंकि 20 प्रतिशत आक्सीजन इसी जंगल से मिलता है अमेजॉन जंगल जितना बाहर से खुब सूरत दिखता है उतना ही अंदर से डरावना है इस जंगल के सबसे बड़े शिकारी ब्लैक कैमन, जबुआर, कौगर और अनाकोंडा है और नदी में इलेक्ट्रिक इल है जो करीब करीब 880 वाट का जटका नोटिस किया गया है जबकि पिराना इनसानों को काटने और घायल करने के लिए जाना जाता है अगर पूरे अमेजॉन जंगल की बात करे तो दुनिया का नौवा सबसे बड़ा देश होता वैग्यानिक के खोज मताबिक इस जंगल में 40,000 से भी ज्यादा पौधों की प्रजातियां 2200 मच्छलिया, 1294 पक्षिया, 427 तंधारी, 428 उभेचर और 378 सर्पों का घर है इस विशाल काई जंगल में किलो की प्रजातियां करोलों की संख्या में है अमेजॉन के जंगल में दुनिया की सबसे बड़ी मकड़ी टारेट यूला डाइना सोर के समय से ही प्रित्वी पर रहे है और 30 वर्ष तक जीवित रहते हैं वे मकड़ीया 10 से 13 इंच तक बड़े होते हैं और इस मकड़ी में कोई जहर नहीं पाया जाता है अमेजॉन के जंगल में कुछ जीव इतने खतरनाक है कि वहाँ जाने के लिए अच्छे अच्छे के पसीने छूट जाते है पॉइजन डाक फ्रॉग ये एक मात्र ऐसा मेलक की प्रजाती है जो अपने मास के माध्यम से लिफोपिलिक अलकलाइड विशारी पदार्थों का स्त्राव करता है बुलेट एंट अमेजन के जंगल में पाया जाने वाला बुलेट चीटी इसके काटने पर बंदूक की गोली लगने के बराबर दर्द होता है क्योंकि बुलेट चीटी दर्दनाक काटने से 24 धंटे दर्द रहता है नमबर दो कांगो वर्शावन ते हैं कि इस जंगल के कई हिस्से ऐसे भी हैं जहां इनसान भी आज तक नहीं पहुंच पाए है कांगो वर्शावन जिसे दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा जंगल कहा जाता है यह मध्य अफ्रीका में स्थित है और इसका ज्यादातर हिस्सा कांगो देश में फैला हुआ है 23 लाख वर्ग किलोमीटर से भी अधिक शेत्र में फैला है यह जंगल भी इतना बड़ा है कि 6 देशों के सीमाओं को छूता है कांगो के जंगल को वर्शावन इसलिए कहा जाता है क्योंकि यहाँ अधिकतर समय बारिश ही होती रहती है कहते हैं कि इस जंगल के कई हिस्से ऐसे भी हैं जहां इनसान भी आज तक नहीं पहुंच पाए है यह जंगल इतना घना है कि कई जगहों पर तो सूर्य की रोशनी भी जमीन तक नहीं पहुंच पाती है आपको जानकर हैरानी होगी कि इस जंगल में एक दो नहीं बलकी कुल पांच नेशनल पार्ग हैं जैसे अमेजॉन के जंगलों के बीच अमेजॉन नदी निकलती है ठीक वैसे ही इस जंगल के बीच से कांगो नदी निकलती है जिसकी लंबाई करीब 4700 किलो मीटर है यह अफरीका की दूसरी सबसे लंबी नदी है और यह दुनिया की सबसे गहली नदी है यह अंगोला, बुरुंडी, कैमरून, तंजानिया और जामबिया जैसे कई देशों से होकर गुजरती है इस जंगल में 11000 से भी अधिक प्रकार के पेव पौधे मौजूद है इन में से 1000 तो ऐसे हैं, जो सिर्फ इसी जंगल में उपते हैं इसके अलावा ये जंगल 2000 से भी अधिक तरह के जीवों और 1000 से भी अधिक तरह की चिवियों का घर है यहां ऐसे ऐसे खतरनाक जीव जंतु रहते हैं, कि अगर कोई इनसान गलती से भी घने जंगलों में पहुंच जाए तो फिर उसका लोट कर वापस आना लग भग ना मुम्किन है